हम सभी ने थ्री इडियट्स फ़िल्म देखी है और उसमें एक डायलॉग है।
बाकी के इडियट्स का क्या हुआ? क्या उन्हें वे यहाँ छोड़ गए?
तो उस फ़िल्म का एक डायलॉग हम में से कई लोग अच्छे से समझते हैं। वो है, जब फ्रेंड फेल होता है तो दुख होता है, जब फ्रेंड टॉप करता है तो और ज़्यादा दुख होता है। और
And.
मेरा प्रश्न ये है कि क्या ऐसा महसूस करना ठीक है? और अगर नहीं तो आप उस भावना को आज के दौर में कैसे छोड़ सकते हैं?
देखिए, क्या आपने चार्ल्स डार्विन के बारे में सुना है? इंसानी विकास नाम की एक चीज़ होती है और कोई नहीं कहता कि विकास पूरा हो गया है। आज कुछ न्यूरोसाइंटिस्ट कह रहे हैं कि आपके और चिंपैंजी के डीएनए में बस एक दशमलव दो तीन प्रतिशत का फ़र्क है। एक दशमलव दो तीन प्रतिशत बहुत बड़ा फ़र्क नहीं है, है ना?
हाँ?
तो विकास की समस्या है। अगर आप खुद को अपने हाथों में नहीं लेते तो आप बहुत आसानी से एक दशमलव दो तीन प्रतिशत पीछे चले जाएँगे। अब वो क्या था, मैं वो वाक्य दोहरा नहीं सकता, पर अगर आपका दोस्त असफल होता है तो आप उदास हो जाते हैं, अगर वो बहुत सफल होता है तो आप बहुत उदास हो जाते हैं। तो आपने खुद को ऐसा बना लिया है कि जो भी हो आप खुश नहीं हो सकते। आप खुद को हराने के लिए तैयार हैं, चाहे जो हो जाए, आप खुश नहीं होंगे। अगर आप मेरी बात समझना चाहते हैं तो बेंगलुरु की एक मुख्य सड़क पर खड़े हो जाइए। गरीबों को छोड़ दें, जो सड़क किनारे चीजें बेचते हैं उन्हें छोड़ दें।
People who are driving their
सिर्फ बीएमडब्ल्यू, मर्सिडीज वगैरह जो भी बेंगलुरु में मौजूद हों, सिर्फ सपनों की कारों को देखें, क्योंकि आप में से कई लोगों के भी ऐसे सपने होंगे। बस उन लोगों को देखें। आपको लगता है उनमें आनंद फूट रहा है ये कारें चलाकर? नहीं, अगर वो चोरी की कार हो सिर्फ तभी खुशी नजर आती है, वरना नहीं। तो सफलता से उन्हें कोई खुशी नहीं मिली है। वे असफल हों तो हर हाल में दुखी होंगे, क्योंकि जीने का तरीका ही ऐसा है।
ऐसे जिया जाए तो ये किसी भी तरह काम नहीं करेगा, क्योंकि ये आपके बारे में भी नहीं है, हमेशा किसी और के बारे में है, बात कभी आपकी नहीं होती। सरल चीज ये है, देखिए, अगर आपकी खुशी, उदासी, आनंद और दुख आपके आसपास की कोई चीज या व्यक्ति तय करता है तो आपके खुश होने की संभावना बहुत कम है। हाँ या ना? क्या यह सच है कि इंसानी अनुभव अंदर पैदा होता है? हेलो हेलो, मैं आप सभी से पूछ रहा हूं, क्या यह सच है कि इंसानी अनुभव आनंद या दुख, पीड़ा या परमानंद, पागलपन या समझदारी सभी अंदर पैदा होते हैं? अगर आप मैनेजर हैं, अगर आप मैनेजर बनने वाले हैं, तो कम से कम जो अंदर होता है वो आपके अनुसार होना चाहिए, क्योंकि मैनेजमेंट का बुनियादी मतलब है वैसी परिस्थितियां बनाना जैसी हम चाहते हैं। हाँ, मैनेजमेंट मतलब क्या? परिस्थितियां वैसी बनाना जैसी हम चाहते हैं। दुनिया आपके अनुसार नहीं चल रही, कम से कम इसे आपके अनुसार चलना चाहिए, वरना ये कैसी मैनेजमेंट है? यहां सिर्फ एक व्यक्ति है, वहां हजारों हैं, वो शायद आपकी न सुने, उनकी अपनी चीजें हैं, लेकिन यहां सिर्फ एक है, कम से कम यहां वो होना चाहिए जो आप चाहते हैं, है ना? अगर जो आप चाहें वो हो जाए तो आप खुद को आनंद में रखेंगे या दुखी? अभी चुन लीजिए, मैं आशीर्वाद देने वाला हूं।
If you had a choice, would you be rather be blissed out or miserable?
अगर आप चुन पाते तो आप आनंद में रहते या दुखी?
Blissed out, of course.
आनंद में, बिल्कुल। जब ऐसा नहीं होता तब ये सारी समस्याएं आती हैं। काम हो जाता है तो परेशानी, काम नहीं होता तो परेशानी, इस संस्था में सीट मिलती है तो परेशानी, अगर आप यहां से बाहर नहीं निकल पाते तो परेशानी है। आपको यह जगह इतनी पसंद है कि आप यहां रुकना चाहते हैं, ऐसा नहीं है। आपको यहां आना है और बाहर जाते समय दूसरों से आगे भी होना है। हर चीज आपके बारे में कभी नहीं होती, हमेशा किसी और चीज के बारे में होती है। बाहरी स्थिति बदलती रहती है। ये लोग आज ऐसे हैं, पर कल पता नहीं क्या बोलेंगे। हाँ, कल सुबह पता नहीं वे क्या बोलेंगे। अगर आपके होने का तरीका ये सभी लोग तय करते हैं तो आप उलझ जाएंगे, ये बात तय है। जब आप इस तरह उलझ जाएं, देखिए, आप खुद को दोस्त कहते हैं, वे फेल होते हैं तो आप दुखी होते हैं, वे पास होते हैं तो आप और दुखी होते हैं। ऐसी स्थिति में हमें दोस्त शब्द का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करना चाहिए। मुकाबला है, मैं स्वीकार करता हूं, दोस्ती नहीं है, है ना? अगर आपका दोस्त सफल होता है तो क्या आपको बहुत खुश नहीं होना चाहिए? अगर दोस्ती सच्ची हो तो। दोस्ती की बात छोड़ दीजिए। इस समस्या का मुख्य कारण है
Because
कि हमने इस इंसानी मशीन को अपने हाथों में नहीं लिया है। ये वैसे नहीं चल रही है जैसा हम चाहते हैं। क्या यह सच है कि आपका शरीर अभी इस धरती पर सबसे अच्छी केमिकल फैक्ट्री है? यह सच है। यह धरती की सबसे जटिल और गूढ़ केमिकल फैक्ट्री है। प्रश्न सिर्फ़ यही है कि आप एक अच्छे सीईओ हैं या बुरे सीईओ। क्योंकि आप अच्छे सीईओ हैं तो आप आनंद की केमिस्ट्री बनाएँगे, बुरे सीईओ हैं तो यह सब होगा। आपका उद्योग वैसे चलना चाहिए जैसा आप चाहते हैं, कम से कम ये छोटा सा उद्योग।
<laughs>